पंच एकता
आप देख रहे हैं Jan Tehelka, मैं हूं एम एस निर्मल। इस समय जो सरपंच हैं अपने मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं।
सरपंच एकता जिंदाबाद। सरपंच एकता जिंदाबाद।
सरपंच अपनी मांगों को लेकर पिछले लंबे समय से प्रदर्शन कर रहे हैं और सरपंचों की मांग है कि जो ई ट्रेडिंग प्रणाली लागू की है सरकार ने उसको वापस ले, और बहुत सारी मांगे हैं इनकी, और उन्हीं मांगों को लेकर के क्या रणनीति बनाई है, क्या कुछ कहना चाहेंगे सरपंच इस समय मौजूद हैं। और इंद्रिय क्षेत्र के सरपंचों ने आज इस मामले में एक बैठक की है और एक बड़ा निर्णय लिया है। जानना चाहेंगे क्या ये निर्णय लिया है। इस समय जो प्रधान है शमशेर जी, जो इंद्री सरपंच एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं, उनसे जानेंगे क्या निर्णय हुआ है, क्या कहना चाहेंगे आज आप।
सबसे पहले निर्मल जी नमस्कार। तो हमने जो निर्णय लिया अपनी स्टेट बॉडी ने, कल हम पंचकूला में पांच सेक्टर शालीमार ग्राउंड में सभी सरपंच स्टेट के सभी सरपंच, मौजूदा पंच सब इकट्ठे होंगे। कल अपना शक्ति प्रदर्शन रखेंगे सरकार के विरुद्ध। जो हमारी मांगे हैं ई टेंडरिंग की और राइट टू रिकॉल की और अपने मानदेय की, और भी नौ दस मांगे हैं हमारी जो विस्तार से स्टेट कार्यकारिणी ने वहाँ लिख के दी हैं। कल हमारी मीटिंग थी हरियाणा भवन में, चंडीगढ़ में।
कल कल जो बैठक हुई थी पंचायत मंत्री के साथ, कल लगभग ये तय था कि आपका शायद बीच बचाव हो जाएगा, समझौता हो जाएगा, लेकिन क्या रहा हमारे दर्शक जानना चाह रहे हैं कि कल जो बैठक हुई थी, क्या बैठक में कोई बात की सहमति हुई है, पंचायत मंत्री क्या कह रहे हैं, ये लोग भी जानना चाह रहे हैं।
कल हमारी मीटिंग हुई, वहाँ पर सहमति कोई हुई नहीं, अपने विचार रखे गए। जो सरपंचों ने स्टेट बॉडी कार्यकारिणी जो कल इकट्ठी हुई थी तो अपने विचार रखे गए उसमें, तो सहमति कोई हुई नहीं। पर जो मंत्री जी की तेवर पहले थे वो बिल्कुल नरम है। उसने ये मांग रखी, हमने जो मांगे रखी हैं, मंत्री जी बोले मैं इसको कैबिनेट में रख दूंगा और मुख्यमंत्री से, से इसके बारे में बात भी करूंगा। और हम हमने कल उनको जो टाइम दिया था, आज का दोपहर का दिया था, भी हमको कल दोपहर तक बताओ भी मुख्यमंत्री जी हमारे से मीटिंग करेंगे या एक दो दिन बात करेंगे। उसके अन्यथा उसके बाद हमारा जो प्रदर्शन है एक मार्च का, कल बुधवार को पंचकुला पाँच सेक्टर में रहेगा और सारे स्टेट से जितने भी सरपंच हैं हमारे बासठ सौ कुछ सारे सरपंच आएंगे और सारे पंच आएंगे। तो हम सरकार के खिलाफ कल प्रदर्शन करेंगे। हमारी जो मांगे हैं उनको मनवाने के बारे में कल प्रदर्शन होगा। मांगे मनवाने का क्या, जो हमारी मांगे छीन ली गई हमारे से, जो हमारे अधिकार थे जो छीन लिए गए हैं,
जो हक छीन लिए गए हैं, उन हकों को लेकर के सरपंच इस समय आंदोलनरत हैं पूरे प्रदेश में। और ये जो आंदोलन है ये धीरे धीरे बढ़ रहा है, सुलग रहा है, और इस आंदोलन की वजह से सरकार को भी काफ़ी ज़्यादा आलोचनाओं का सामना करना पड़ रहा है।
हमारे साथ प्रिंस जी भी जुड़ चुके हैं, इनसे जानेंगे ये जो आलोचनाएँ हो रही हैं ये वास्तविक रूप में है या सरपंच सिर्फ जैसा पीछे इन पे आरोप लगे थे कि अपने कुछ जो पैसा है वो निकालने के लिए इस तरह का प्रदर्शन कर रहे हैं, आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ये जो सरपंचों के बयान को तोड़ मरोड़ के पेश किया गया है, ये सरासर गलत है। कि पैसे लगाता है सरपंच, खर्चता है, वो अपने मान सम्मान के लिए या अपनी हाँ ना के लिए चलता है, और वो पैसा कोई इसलिए नहीं लगाता कि कोई उसको पूरा करना है, कुछ करना है। और अगर जो इन चीज़ों से पैसे पूरे होते तो सरकार और ये जो बहुत से बैठे हैं एम पी एम एल बैठे हैं, इनको इतने फंड मिलते हैं, सरपंच के लिए तो कोई फंड जारी नहीं है। उनकी तनख्वाह भी होती है, लाखों रुपए मानदेय भी होता है इनका। सरपंच का तो एक सेवादार आदमी है जो जनसेवा की भावना से आते हैं और इस जनसेवा की भावना से आते हैं। अब उनके जो अधिकार छीनने जा रहे हैं, ठीक है, टेंडरिंग का काम किया जाए, करें, अगर इन टेंडरिंग से हमें कोई मना नहीं है, पर जब सरपंच का पंचायत का खुद का पैसा है वो अपनी मर्जी से उसको लगा ही नहीं सकता, तो सरपंची किस चीज़ की है? अब जो चुनाव में लोग साथ देते हैं, विकास कार्य कराते हैं, जो चीज़ें पेंडिंग पड़ी हैं उनकी टेंडरिंग मान लो अगर सपोज करो कोई भी कार्य है, अगर वो दो तीन लाख में होने का एक साथ के साथ कराने हैं, कई इमरजेंसी कार्य ऐसे आते हैं सरपंचों के लिए कि किसी की शादी ब्याह या कोई इमरजेंसी, कोई मरगत, कोई ऐसी चीज़ हो जाती है जिसमें वो साथ के साथ कार्य करना पड़ता है। ये टेंडरिंग के माध्यम से आप उसको कभी पूरा कर ही नहीं सकते। और ठेकेदार सरकार मान लो सरपंच है या ठेकेदार है, वो ना तो मजदूर अपने लेके आए, मजदूर भी अपने लेके आएगा, मिस्त्री भी अपने लेके आएगा, काम भी अपने तरीके से करेगा, उसमें हाँ ना का तो कोई मतलब ही नहीं। और फिर सरपंचों को बोलते हैं अगर ये नहीं पेमेंट करेंगे ऊपर वाले पेमेंट करेंगे, ठीक है ऊपर वाले भी कर देंगे। तो उन चीज़ों से फिर उसमें सरपंच का तो कोई रहा ही नहीं, इसके तो पोस्ट का कोई सुलेशन ही नहीं। इतने खर्चे करती है सरकार, इलेक्शन कराती है, मत कराए, चुनाव भी मत कराए।
मतलब आपका सीधा सीधा अभी इलेक्शन कराने की लोड़ ही क्या है?
लोड़ी क्या है, ये टेंडरिंग से ठीक है, गांव में आप इकट्ठा कीजिए, मुनियादी कराइए, वहां से काम लीजिए, इनके पोर्टल है जनता पे, कर भी रहे थे काम।
दो दो साल से कर भी रहे थे। तो ये देखिए, दो साल जब चुनाव नहीं हुए पंचायतों में तो ई टेंडरिंग से या जैसे भी सरकार काम करा रही थी, या प्रशासनिक जो व्यवस्था है वो काम करा रही थी। तो ये जो दो साल की अवधि है, आप लोगों ने मांग भी की थी श्यामलाल जी कि जो दो साल का हिसाब दिया जाए, तो कहीं मिला है क्या कुछ?
ऐसा है किसी प्रकार का कोई हिसाब किताब पंचायतों को नहीं दिया गया है। और ये सभी जो पंचायत मंत्री जी आए, इन्होंने मुख्यमंत्री जी आए, इन्होंने सभी ने जो जितने भी सरपंच बने हैं सभी को यानी कि गांव में ये साबित करने की कोशिश की है कि भी जो सरपंच एक पद है वो एक बेईमान व्यक्ति होता है और सबसे निचली कैटेगरी का साबित करने की कोशिश की है। इससे सभी जितने भी हरियाणा के सरपंच हैं या पंचायतें हैं सभी में रोष है। और जो पंचायत में जो सरपंच होता है वो सरपंच जो पैसे लगाते, कहते हैं भी इतने पैसे लगा के आए, पैसे वो पूरे करने के लिए नहीं, अपने मान सम्मान और रुतबे के लिए पैसा खर्च करता है। वो वो चौधरी की लड़ाई होती है, ये हाना का बैर होता है, इसमें कोई पैसे जो लगाता है वो कोई पैसे वापिस इकट्ठे करने के लिए नहीं करता।
और जो और जो सरकार बार बार ये टाल मटोल कर करके ऐसे ऐसे जो पैसा है कि इतने पैसे दे दिए हैं, किसी खाते में कोई पैसा नहीं आया है और ना सरकार के पास गाँव का विकास कराने के लिए पैसा है।
नहीं, वो तो वो तो सरकार ने, मुख्यमंत्री ने कहा भी ग्यारह सौ करोड़ रुपए पंचायतों को दे दिए हैं विकास के लिए, कहीं आ रहे हैं क्या?
कोई पैसा नहीं, किसी भी किसी भी पंचायत के हरियाणा में किसी भी पंचायत के खाते में कोई पैसा नहीं आया। ये झूठी इन्होंने फेसबुक पे व्हाट्सअप पे डाल के प्रचार कर दिया कि इतने पैसे दे दिए, इतने पैसे दे दिए। गाँव राम सुबह से हम यही बात कहने के लिए हमारे पास बैठा है भी ये आप काम कराइए, इतने पैसे ऊपर से आ गए हैं, लेकिन किसी खाते में एक रुपया नहीं है। जिन पंचायतों के पास अपनी पंचायत की आमदन नहीं है वो बिल्कुल खाली बैठी हैं, कोई पास कोई उनके पास ना तो पंचायत फंड का पैसा है और ना सरकार की तरफ से कोई पैसा उनकी खाते में डाला गया।
देखिए, कोई खाते में पैसा है या नहीं है, ये तो बहुत सारी बातें हैं, लेकिन एक चीज़ और जानना चाहेंगे, कुछ और सरपंच भी हैं, बड़े ऊर्जावान सरपंच हैं, और इनसे एक चीज़ जानना चाहेंगे, भाई चंडीगढ़ का जाने का निर्णय तो ले लिया, पर चंडीगढ़ में कहीं ऐसी हादसे हुए हैं, लठ भी लग सकते हैं, तैयार है?
हाँ जी। बिल्कुल तैयार हैं जी। ज़ोर जुल्म की टक्कर में संघर्ष हमारा नारा है, ठीक है जी। और ये तो सरकार जो है ना भली बात जानती है भी वो कर क्या रही है। वो तो एक भेदभाव पैदा कर रही है आम नागरिक के प्रति और सरपंचों के प्रति, और उनको बदनाम करने का कार्य कर रही है। ना तो कोई विकास का कार्य हो रहा है इसमें और ना ही किसी को सम्मान और गौरव की बात हो रही है। ये तो सरासर सरपंचों को ठेस पहुंचाई जा रही है, उनको जो है ना बेईमान साबित करने पर तुले हुए हैं भी ये एक प्रकार से जो है ना झूठ बोलने पे जो है ना पूर्ण रूप से उतारू है। कोई पैसा कहीं से किसी फंडिंग का आज तक
नहीं नहीं, आपको ये तो ये एक मिनट दर्शकों, एक बड़ी बात उभर करके सामने आई है, झूठ बोल रही है सरकार।
बिल्कुल बोल रही जी, वो कह रहे हैं करोड़ों के हिसाब में पैसे आ गए हरियाणा पंचायतों में, पंचायत में तो एक रुपया भी नहीं आया।
आप आप आप
किसी पंचायत का रिकॉर्ड दिखाओ उठा के भी कौन सी पंचायत में कौन सा करोड़ रुपया आया।
तो ये तो ये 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 बड़ा आरोप आप मुख्यमंत्री पर लगा रहे हैं।
और सरकार
मुख्यमंत्री कह रहे हैं मैं ईमानदार हूँ, गांव का विकास कर रहा हूँ, हरियाणा एक हरियाणवी एक की बात करता है, तो आप तो बड़ा इल्जाम लगा रहे हैं।
भाई साहब मैं नहीं लगा रहा, मैं तो ये कह रहा भी पुख्ता प्रमाणित करो भी कौन सी पंचायत में कितने पैसे डाले। मेरी पंचायत में तो एक रुपया नहीं आया भाई साहब।
अच्छा, और आसपास भी पता किया होगा किसी?
हाँ, बाकी ये सामने लगे आपके सारे कहने भी किसी पंचायत में एक रुपया नहीं आया कहीं से। पंचायत फंड का भी जो बकाया था ना दो साल का, वो भी गायब है जी।
अच्छा, वो भी गायब हो रहा है। अच्छा अच्छा, चलो कल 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 जो आप प्रदर्शन करेंगे उस पर पूर्ण तौर पर करड़े होकर जा रहे हो ना,
जो प्रशासित राज का पूर्ण कमर कस के जाएंगे पूरी, ठीक है जी, आर पार की लड़ाई है भाई।
कोई आदर बीच में तो नहीं आ जाओ।
ना जी ना, लठ भी खावेंगे और सीएम के निवास में भी घुसेंगे और धरना भी रखेंगे और घेराव भी करेंगे।
अच्छा, मुख्यमंत्री सुन रहा आपकी आवाज को।
कोई बात नहीं, हम डरे हैं मुख्यमंत्री से। मुख्यमंत्री हमारा नौकर है, जैसे हम गांव वाले के नौकर हैं। जब गांव वाले के सामने जो है ना एक सरपंच को बेईमान कह सकता है मुख्यमंत्री, तो फिर हमने किस बात कर रहा है भाई?
कोई पैसा डालिया कहीं? डाल के बोले, डाले सारी पंचायतों में एक एक करोड़ रुपया।
ये ये देखिए विकास की बात हो रही है और दावों की बात हो रही है, लेकिन इन दावों में कितनी सच्चाई है वो भी हम एक बार प्रधान जी से पूछेंगे। लेकिन हमारे बीच में और भी जो एसोसिएशन के पदाधिकारी हैं उनसे जानना चाहेंगे। शशि जी, मामला तो बड़ा टेढ़ा है, लंबे समय से आप लोग आंदोलन कर रहे हैं, जीतने के बाद लोगों को बड़ी उम्मीदें थी सरपंचों से कि गांव के ये काम कराएंगे, गांव के वो काम कराएंगे, लोग आते तो होंगे बहुत सारे, कुछ तंगी महसूस हो रही है सरपंच बन के क्या?
नहीं, सरपंच बन के कोई तंगी नहीं, लोग तो काम ना हम भी कहते भाई हमारे अब तो हाथ में कुछ नहीं छोड़ा,
मतलब आप लोगों को सारा हाथ सरकार ले गई है।
हमारे तो सारे हाथ बांध दिए, बताओ क्या करें हम। हम तो साफ सफाई दिए तो करवा सका भाई, कोई नाली पर टुक्की टक्की लगवानी हो या कुछ करवाना हो वो करा देंगे, बाकी जो तुम बिल्डिंग विल्डिंग सोचो तो सरकार करेगी भाई, जो भी करेगी ना। किसी के खाते में कोई पैसा है कह रहे थे लोग भाई खाते में पीछे रहे, मखा भाई ये कापी इधर ये चेक कर लो जो तुम तुम ना बहम में रहे हो।
ये फिर इस तरह की जो बातें हो रही हैं सरपंचों को या कहीं विपक्ष वाले तो नहीं मिल रहे हैं, या आप लोग कहीं कह रहे हैं सरकार के कुछ नुमाइंदे कह रहे हैं भाई ये जो सरपंच है ये विरोधी दलों के लोग के बहकावे में आ रहे हैं, कुछ ऐसी बात है क्या?
नहीं, सरपंच कोई किसी के काम, क्योंकि हम एक जनप्रतिनिधि है, जनता ने हमें चुना है ना कि उसने किसी, क्योंकि सरपंच जब भी इलेक्शन लड़ता है किसी पार्टी से नहीं लड़ता, जो पार्टी से लड़ता है वो हारता है। सरपंच लड़ता है भाईचारे का इलेक्शन, हम भाईचारे से चुन के आए हैं, हम किसी पार्टी से नहीं है। अब अब गांव के लोग या उनके हितों की आवाज़ उठाना हमारा कर्तव्य है।
ये देख, ये देख,
सरपंच सरपंच चुनाव इसलिए लड़ते हैं और ये हाना इसलिए होती है कि मैं इतना विकास करूंगा, जब मैं खुद नहीं खाऊंगा, इतना खर्च कर सकता हूँ तो मैं इस पैसे के लिए थोड़ी चुनाव लड़ूंगा। जो घर से खर्च के सरपंच आया है वो इसलिए आया कि मैं विकास करके दिखाऊंगा और उससे ज़्यादा करूंगा। उसमें हाँ ना की चीज़ वो होती है सरपंचों की, ना कि कोई खाने की होती है। और ये इतिहास उठा के देखा जाए, हर एक ब्लॉक से सरपंच का उठाया जाए कि जो भी सरपंच बने हैं सरपंची के बावजूद कोई सरपंच किसी ब्लॉक का एक बता दे कि किसी ने प्रॉपर्टी खरीदी हो, ज़मीन खरीदी हो, किसी ने कुछ ना कुछ बेचा या किसी ना किसी कर्जे में आया, कहीं ना कहीं किसी खाते में नीचे गया।
बड़ी बड़ी बात कर रहे हैं आप।
हाँ, बहुत बड़ी बात कह रहा हूँ। और ये चीज़ इसके आंकड़े
न, लेकिन लेकिन गांव में या लोगों में तो कोई बात होती है तो सरपंच की बात आती है तो कहीं दफ्तर में भी जाओ ये सोचेंगे सरपंच खा लिए, सरपंच ने फलानी चीज खा ली, रेता खा गया, बजरी खा गया, बहुत सारे इल्जाम लगते हैं।
मे, मेरे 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 ब्लॉक इंद्री ब्लॉक में बहुत सी अमीर पंचायतें हैं और आप उनका रिकॉर्ड उठा के देख लिए, जो भी दोबारा एक बार सरपंच बना है, दोबारा तो नहीं बना है। वो लोग कितनी प्रॉपर्टी खरीदी है उन्होंने, क्या उन्होंने बेचा है, क्या उन्होंने खोया है। और इतने बड़े बड़े गांव के हमें नाम नहीं लेना चाहूँगा कि शायद आज उनके हालात भी ऐसे हैं, क्या पता क्या बेच के अपना रोजगार करके क्या काम कर रहे हैं। अगर वो पैसा खाने की नीयत से बने होते तो आज एरिया में जितने सरपंच बने हैं ना, सबकी प्रॉपर्टी होती। ये जो खट्टर साहब कहते हैं ना ईमानदार हूँ, मानते हैं हम बहुत ज़्यादा ईमानदार हैं, पर उनके आईएएस जो एसी में बैठे हैं और अपनी वो एसी में बैठ के प्रैक्टिकल आते नहीं ग्राउंड फ्लोर पे कभी भी, जितने भी अफसर एसी में बैठ के अपनी स्कीम में चलाते हैं, कहाँ तक पहुँच रही है।
आप ये बताइए, गाँव में मिड डे मील है, कहाँ जा रहा है? सब खाने के ज़रिए हैं, सारे अफसर हैं, आई अफसर है, सबके देख लो प्रॉपर्टियाँ बेनामी संपत्तियाँ कितनी पाएँगे इनके पास। ईमानदारी ठीक है, एक आदमी ईमानदार है, सारे नीचे चोर बैठे हैं, उसको इस किसी चीज़ से ज़रूरत ही नहीं, सारे हाँ सारे चोर हैं सर।
इल्ज़ाम बहुत लंबा आपका, बड़ा गंभीर है।
लंबा नहीं है जी, आप ऐसा है सबकी जांच कराइए फिर आपको पता लगेगा।
और सारे सरपंच करो हरियाणा के।
बस ये क्या है, बलि का बकरा टाल दी बात ही, उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं देता ना, ये चीज़ मेन है।
देखिए, बहुत सरपंचों के मन में मलाल भी है, पीड़ा भी है, दर्द भी है, और दर्द वाजिब भी है। खर्चा करके आ रहे हैं, लोगों की सेवा करते हैं, दिन रात लोगों की सेवा में लगे रहते हैं, लेकिन जब इल्ज़ाम लगे चोर हैं, खा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें खा गए हैं, तो फिर मन में पीड़ा भी होती है, ठेस भी लगती है और मन में दुख भी होता है। कई सरपंच तो मैंने ये कहते हुए भी सुने हैं, यार गलत बन गए हैं, गलत लाइन पकड़ ली है, लेकिन लाइन तो ठीक है जब सेवा की बात हो और ऊपर से सहयोग मिले। प्रधानमंत्री कहता है ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, तो आप कितना सहमत है? कोई चल रहा है ये? आप लोग तो आरोप पड़ा लगता है कि पंचायत राज विभाग में बहुत सारा खाने पीने का काम होता है, जब तक आप खिलाते नहीं पिलाते नहीं आप लोगों के काम ही नहीं होते। क्या कहना
सरपंच तो एक ऐसा चुने आती है जो सबको खिलाता है, सबको पिलाता है। जो गांव की ज़रूरतें हैं, जो गरीब आदमी की है, वो सब पूरी सरपंच करता है। जो राजनीति, जो रैलियाँ होती हैं, जो सरकार की होती है, वो भी सरपंच पूरी करता है। अब आके करा के दिखा दियो ना, अभी ये अपनी राजनीति जो रैली है वो पूरी करा के दिखा दो। सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ भी जो हमारी गरीब पंचायतें हैं इंद्री ब्लॉक में, हम उनका टेंडर डाल लेंगे, हम देवेंगे उनके भी ये काम करो, तो देखते हैं सरकार उनको कितना पैसा देती है।
चाहते मतलब मतलब जो सरकार कह रही है भाई टेंडर डालो, और हमें जो सूचनाएं मिल रही हैं कि बहुत सारा अधिकारियों पर दबाव है और अधिकारियों पर इस बात का दबाव है कि ये जो सरपंच आंदोलन कर रहे हैं इन पे दो लाख से अधिक के टेंडर डलवाएं, क्या वही वही बात आप कर रहे हैं?
दबाव तो है ही, दबाव तो सारे एम्प्लॉयज़ पे है।
अच्छा,
उसमें बीडीओ साहब भी आए गए, सेक्रेटरी भी आ गए, डीडीपीओ भी आ गया, जितने अधिकारी है दबाव तो सरकार का सबके पास है। पर हम जो सरपंच निर्णय ले, ले, ले लिया हमने भी जो हमारे गांव का पैसा है हम उसका कोई टेंडर नहीं लगाएंगे। जिस गांव में पैसा नहीं है, जिस गांव में अपनी आमदन नहीं है अपनी पर्सनल, तो हम उसके टेंडर डालेंगे। देखते हैं सरकार जो कहती है ना विकास, विकास का मुद्दा है, भी गांव में विकास हो, पैसे की कोई कमी है, देखते हैं कितना पैसा उस गांव को मिलेगा।
पैसे की कोई कमी नहीं है,
हम देवेंगे दस बीस पचास जितने भी हम उससे मांगेंगे उतने टेंडर देंगे। सरकार देखती है उन गांव को टेंडर में पैसा देगी या ना दे उस टेंडर को पूरा करने के लिए, वो पता लग जाएगा सरकार का।
सरकार को पता लगेगा। लेकिन आप लोग सरकार को पता लगाने के लिए कल चंडीगढ़ में इकट्ठे हो रहे हैं, उसको लेकर के किस तरह की तैयारी आपकी पूरे प्रदेश में चल रही है और यहाँ भी क्या तैयारी है? कुछ लोग शायद जाने से बचेंगे भी, उनके लिए कोई व्यवस्था की है, उनके लिए कुछ इंतजाम किए हैं क्या?
नहीं, कोई नहीं बचा जाने के लिए। जिस पंचायत के पास कोई फंड नहीं है, जाने में तंगी है, उसके लिए हम साधन मुहैया कराएंगे उसको, वो साथ चलेगा, वो बिल्कुल हमारे साथ कंधे से कंधा मिला के चलने के लिए तैयार है वो सरपंच भी हमारे साथ जो असमर्थ है। तो हम उसका गाड़ी भी देवेंगे, सारे सरपंच भाई उसको इकट्ठे मिलके गाड़ी भी देवेंगे। टोटल हरियाणा के जितने सरपंच पंच टोटल वहाँ पर पहुँचेंगे और सरकार को पता लग जाएगा भी सरपंच में एकता है या ना। जो कहते हैं ना भी चुने मुने दो चार उधर से आएगा उधर से आ गए, वो तो उन्हें पहले टोहाना में देख लिया, उसके बाद जसिया में देख लिया, अब चंडीगढ़ में भी देख लेंगे भी सरपंचों में एकता कितनी है।
देखिए सरपंचों में एकता कितनी है और आंदोलन कितना लंबा चलेगा। पवन जी, कितना लंबा आंदोलन चला सकते हैं, कब तक चलेगा ये आंदोलन?
ये जब तक हमारे मांगे पूरी नहीं हो जाती तब तक चलेगा, हम कोई काम नहीं करेंगे। इस सरकार में अगली सरकार में करेंगे, अगला इलेक्शन आने लग रहा है, अगली सरकार में करेंगे। और जैसा स्वागत हमारा चंडीगढ़ में करेंगे हम अपने गांव में करेंगे इनका।
अच्छा जी, ये भी तय है।
जी।
देखिए ये एक बड़ी बात उभर करके सामने आ रही है।
बिल्कुल ये मुद्दा पक्का,
यदि मेरे सारे जितने सरपंच भाई हैं एक बार जरा इकट्ठे आए, थोड़ा सा इकट्ठे आए, और कल की बात मैं एक बार दोबारा पूछना चाहूंगा, हमारे जो दर्शक हैं वो भी जानेंगे और जो सत्ता में बैठे हुए लोग भी जानेंगे कि शायद कुछ एक सरपंच आएंगे, बाकी सरपंच नहीं आएंगे, कुछ डर के नहीं आएंगे, बहुत सारे कारण हो सकते हैं।
हाँ इकट्ठे आ जाओ आज
जरा मैं एक बार एक आवाज में जरा सरकार को बताएं कि सभी लोग जाएंगे क्या?
सभी लोग जाएंगे, और जो स्वागत सरकार हमारा चंडीगढ़ करेगी वही स्वागत हम सरकार का गांव में करेंगे।
सरपंच एकता सरपंच एकता सरपंच एकता आवाज दो, आवाज दो, आवाज दो, हर जोर जुल्म की टक्कर में संघर्ष हमारा नारा है, हर जोर जुल्म की टक्कर में संघर्ष
जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। हम एक हैं, हम एक हैं, हम एक हैं। संघर्ष हमारा नारा है।
ये बात तो बहुत बड़ी है, लेकिन आखिर में एक अंतिम सवाल मैं जानना चाहूंगा। बात आप लोगों के मन से आई है कि 2024 की तैयारी भी शुरू हो गई है, भारतीय जनता पार्टी ने तो कर दी है, जगह जगह जो उनके कार्यकर्ता सम्मेलन है वो चल रहे हैं, रैलियां चल रही हैं और बहुत सारी गतिविधियां शुरू हो गई हैं। अब अब यदि आप लोग चंडीगढ़ जा रहे हैं और आप लोगों की बात नहीं बनती है, जैसा स्वागत आप लोगों ने कहा हमारे साथ होगा वैसा ही हम भी करेंगे, कुछ बड़ा और कड़ा निर्णय लेने की कुछ इरादा है?
बिल्कुल बड़ा कड़ा निर्णय लेने की पूरी है जी हमारी। जैसा अधिकार उन्होंने हमारे छीने हैं सरपंचों के, ऐसे अधिकार हम उनके भी छीनने के बाद जो 2024 में आने इलेक्शन में ताकत दिखा देंगे सरपंच। सरपंचों में ताकत कितनी होती है, वोट वोट की चोट से बता देंगे भी ताकत कितनी है।
यही आज हाँ?
हाँ जी ऐसे ही है जी, जैसा स्वागत हमारा होगा ऐसे ही सरकार को होगा।
जी
जैसा स्वागत चंडीगढ़ में हमारा होगा ऐसा ही उनका गांव में होगा।
जी
जैसा स्वागत हमारा चंडीगढ़ में होगा ऐसा हम गांव में करेंगे उनका।
कोई कोई बड़ा और कड़ा
पूरा तकड़ा जैसा जैसा वो देंगे ऐसा हम देंगे उनको।
जी
बिल्कुल सर। बिल्कुल।
जी जी
बिल्कुल जी। अगर वो लाठी चार्ज करेंगे ना तो गांव वाले इसको बख्शेंगे नहीं, यहाँ आके वोट की चोट से उनका जवाब देंगे।
ये देखिए, ये जो सरपंचों की बात चल रही है, बातें बहुत सारी हैं, हम फिर भी आपको सरपंचों के जो बातें हैं, उनके जो हक हैं, उनकी जो मांगे हैं, उनसे दोबारा से रूबरू भी हम हम लोग करवाते रहेंगे आपको। लेकिन सरपंचों की जो मांग है वो हकों की लड़ाई की बात हो रही है और सरकार यदि टकराव की नीति पर उतरी हुई है तो सरपंच भी पीछे हटने वाले नहीं हैं। सरकार को समझ लेना चाहिए कि चुनाव भी आने वाले हैं और चुनाव में वोट की ताकत बहुत बड़ी ताकत होती है और सरपंच गांव का मुखिया है, एक छोटी सरकार है गांव की, और उस मुखिया का यदि कहीं अपमान हुआ, उसकी तौहीन हुई और उसके साथ जुल्म जाति की गई, तो फिर ये निश्चित मान करके चलिए कि जो आने वाला वक्त होगा उसमें फिर सत्तासीन नेताओं के लिए भी मुसीबत खड़ी हो सकती है। मैं अपने सहयोगी पंकज के साथ एम एस निर्मल।